मुख्य खबरों की सबसे पहले बात हिमाचल की जहां हिमाचल सीएम के नाम पर कॉंग्रेस में अब घमसान शिरू हो गया है अब्जर्वर प्रभारी राजपाल राजेंद्र विश्वनाथ आलेटकर से मिले हैं और अब बाचित शिरू हो चुकी है सरकार बनाने का दावा पेश किया गया प्रदेश का कोई नेता साथ नहीं था अलग-अलग गुटो में कॉंग्रेस के वधायक बटे हैं प्रतेबाद सिंग, मुकेशक निहोतरी, सुकविंदर सिंग, लॉबिंग में चुटे हुए हैं देखिए, कई नाम सामनी आ रहे हैं, किसके नाम पर महर लगीगी, ये भी पता चल जाएगा, बैठक भी होनी है, राजेंद्र, राणा, ठाकुर, ज्वाली से, चंद्रकुमार, और असूलन से, धनी राम, शांडल के नाम पर भी चर्चा हो रही है, तो ये नाम कुछ सामन में आ रहे हैं, जुनके नाम पर चर्चा हो रही है, और अब घमासान भी शुरू हो गया है. विचारों को, अब्जरवर सुनेंगे, उसे हाई कमांड तक. भी चहरा मुख्यमंत्री पद का गोशित किये बिना चुनाओ लड़ा है, क्योंकि कई बार चहरा गोशित करने के नुक्सान भी हैं, और फाइदे भी हैं, लेकिन कॉंग्रेस की जिस तरह की परिस्थितियां रहीं, तो उसने सही निरने किया, और उसका फाइदा भी मिला, और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि अब वहां सरकार बहुत साफ तोर पर और परियाब्त बहुमत से बनी है, वो ये बता रहा है कि कॉंग्रेस का निरने ठीक था, लेकिन छोटे राज्यों का जिस तरह से हम देखते हैं कि वहां एक अस्थिरता का वातावरन हमेशा बना र दावेदार हैं, जो ताल ठोक रहे हैं, कम से कम तीन मोटे तोर पर ऐसे दावेदार हमें समझ में आते हैं, जो हमाचल प्रदेश में, कॉंग्रेस के लिए, मुख्यमंतरी पत के लिए, अपनी अपनी दावेदारी के साथ मैदान में हैं, और कॉंग्रेस अच्छे से समझत ही है कि यह निर्णा अगर बहुत सुविचारित तरीके से अच्छे से प्री प्लाइनिंग से नहीं हुआ तो जो भी असंतुष्ट नेता रहेगा जो मुख्यमंत्री पत की दोड़ में शामिल है वो सरकार को अस्थिर करने की कोशिशों में उसको अनस्टेबल करने की कोशिशों में लग सकता है और इसका फाइदा बीजेपी उठा सकती है जैसा फाइदा बीजेपी को कुछ राज्यों में जिसमें मद्यप्रदेश भी शामिल है मिला है तो कॉंग्रेस के लिए ये सबसे बड़ी एक्सरसाइज है कि वहां वो तमाम धड़ों को साध है उनको एक साथ लेकर चले और इसके लिए तमाम जो भी क्योंकि राहुल गांदी समय यात्रा में वेस्ट हैं और उनका पूरा फोकस अपनी यात्रा पर है सोनिया गांदी अब सक्री राजनीती से मैं यह नहीं कहूंगा दूर हैं लेकिन उनका अब उस तरह का दखल नहीं है प्रियंका और प्रभारी जो 36 गल के मुख्यमंतरी है बूपेश बगेल जी की ये बड़ी जम्मेदारी है और मुझे लगता है कि सरकार बनने से कहीं अधिक ये महत्वपूर्ण मुद्दा है वहां कि कॉंग्रेस किस विक्टी को मुख्यमंतरी पद के लिए उसका नाम सामने लाती है जिससे कोई चुनोती भी ना पैदा हो और जो असंतुष्ट उमीदवार जो हो सकते हैं क्योंकि मुख्यमंतरी की कुर्सी एक को ही मिलेगी तो वो भी मुख्यदारा की कॉंग्रेस की राजनीती में बने रहें और कॉंग्रेस को नुकसान ना पहुँचा है यह बड़ा सवाल है बलकुल शरत जी ये भी आपसे समझना चाहेंगे क्योंकि सीएम भूपेश बगेल की अगर बात करें तो उन्हें इस दर्मियान अब्जवर बनाया गया था चुनाव में उनका क्या रोल उनकी क्या भूमिका देखने को मिल सकती है इस बीच सबसे मातपूर्ण भूमिका उन्हीं की है क्योंकि तमाम जो लीडर्स अपनी अपनी दावेदारी कर रहे हैं उनसे बंद कमरों में प्रभारी ही बात करता है और उनके मनतवे को समझता है और उन्हें समझाता है तो सबसे मातपूर्ण भूमिका एससमें भूपेश बगेल जी की है राजनीती में उनका कद बढ़ा है जिस तरह से हमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनी है और इसके साथ ही अब ये और बड़ी जम्मेदारी है उनको अपने राजनीतिक कोशल और तमाम अपनी चतुराई का परिचे देना होगा इस पूरे मामले में क्योंकि जिस तरह की खबरें सामने आ रहे हैं कि अभी प्रतिभा सिंग के समर्थन में वहाँ नारे बाजी भी हुई है कारेकरताओं ने वहाँ हंगामा भी किया है और प्रतिभा सिंग को वह सीएम बनाने की मांग कर रहे हैं तो यह तमाम चुनोतियां हैं जिन से जूजना है वुपेज भगेल जी को और प्रियंका गांदी को जी शरची बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए बाच्षीत के लिए तो देखे हिमाचल में अब सीएम की कुरसी को लेकर घमासान शिरू हो गया है और ऐसे में कई नीता के नाम भी साबने आ रहे हैं कई दावे भी किये जा रहे हैं किसके नाम पर मोहर लगेगी उसका भी जल्द पता चल जाएगा वो भी साफ हो जाएगा लेकिन इस बीच घमासान जो है कॉंग्रेस में शिरू हो गया है कि शुनाब हमने वीरभध्दर सिंग के नाम पर जीता है वीरभध्दर सिंग के काम थे जो आज भी बोलते हैं और वीरभध्दर सिंग हर जन हर व्यक्ती के sap दिल में आज भी वह है उपी उस हम से ज्मासान जोगों की का necessarily संग्एगा करते हैं लोगों की चाह है we have high hopes from this family एक तो they have proved themselves if they feel I am fit for that और लोगों की भावनाए हैं जुडी भी तो अगर वो इस बात को consider करेंगे then ठीक है, they can give me that responsibility I can also, if they feel की no, no, it has to be given to somebody else तो we will obey that order also